Hello everyone, welcome back to my channel self learning. जैसा कि आप जानते हैं, हमने टीचिंग दो हज़ार चौबीस UGC NET के लिए अपनी जो क्लासेस हैं वो स्टार्ट कर दी हैं और आज हमारी क्लास नंबर सिक्स है और अभी तक आपने नहीं देखा है तो हमारे पेज पर जाकर आप टारगेट बैच 2024 के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट है उसे चेक कर सकते हैं। तो जो सारी क्लासेस है वो आपको मिल जाएंगी। आज हम जो पढ़ने वाले हैं, जैसा कि पेपर वन की पहली यूनिट है TEACHING APTITUDE, उसको हम पढ़ेंगे और जिसमें शिक्षण अभिक्षमता के अंतर्गत हमें पढ़ना है factor affecting teaching एंड ऐसे कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो टीचिंग को इफेक्ट करते हैं, types of teaching के बारे में समझेंगे तो इम्पोर्टेंट होनी होगी आज की क्लास, तो जरूर देखिएगा लास्ट तक। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। तो हमारी जो क्लास है इसका जो हमारा टॉपिक है वो है ब्लेंडेड ऑफ टीचिंग। अब इसको हम थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। ब्लेंडेड ऑफ टीचिंग के बारे में समझें तो मिश्रित अध्ययन जिसे कहा जाता है वो हमें पढ़ना है। मिश्रित अध्ययन का मतलब क्या है, जब बहुत सारी चीजों का मिक्सचर कर दिया जाए तो वो हो जाती है ब्लेंडेड ऑफ टीचिंग। क्लियर। अब इसका जो ओरिजिनेट हुआ था ये टर्म, ये यूएसए में हुआ था, लेकिन इसका कोई क्लियर सिंगल डेफिनेशन आप पूछे तो नहीं है, है ना, अभी तक नहीं समझ में आया है। ब्लेंडेड ऑफ लर्निंग जो है वो क्या है, ऑनलाइन लर्निंग साथ ही साथ में फेस टू फेस लर्निंग, इन सभी का कॉम्बिनेशन है, एक तरीके से कॉम्बो बना दिया है। जैसे हम एक मिक्सर ग्राइंडर में सब कुछ ब्लेंड कर देते हैं, सब मिक्स कर देते हैं, इसी तरीके से टीचिंग को भी जब हम बहुत सारे अलग अलग उपागमों को एक साथ जोड़ लें तो ब्लेंडेड ऑफ टीचिंग कहलाता है। आगे बातें करें, इसको और समझने की कोशिश करें, टीचिंग कहें या लर्निंग कहें, है ना, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का एक पार्ट होता है blended of learning. It's also defined as a combination of multiple approaches to pedagogy. Pedagogy मतलब क्या होता है, शिक्षण शास्त्र होता है। एक तरीके से जब स्टूडेंट्स को पढ़ाने के लिए हम टीचिंग के अलग अलग मेथड्स का यूज करते हैं तो उस टर्मिनोलॉजी को हम इस नाम से पहचानते हैं, पैडागॉजी के नाम से जानते हैं, पैडागॉजी ऑफ और टीचिंग के नाम से जानते हैं। अब यहाँ पर अलग अलग अप्रोचेस हो सकते हैं, मतलब जैसे बच्चे को पढ़ाया जा रहा है, एक पारंपरिक तरीके से पढ़ाया जा रहा है, आप क्लास ले रहे हैं, टीचर पढ़ा रहा है, बच्चे पढ़ रहे हैं, ये पारंपरिक तरीका हो गया। इसके अलावा दूसरे तरीके होते हैं, सेल्फ स्टडी भी की जाती है, मतलब बच्चा अपने आप ही अनौपचारिक तरीके से पढ़ रहा है, कोलैबोरेटिव लर्निंग है, अलग अलग तरीकों के उपागमों का इस्तेमाल करके पढ़ रहा है। तो कहने का तात्पर्य यह है कि अलग अलग तरीकों से, अलग अलग अप्रोच से पढ़ना, उसको कहा जाएगा ब्लेंडेड ऑफ लर्निंग। ठीक है। The goal of blended learning it is to provide the most efficient and effective instruction experiences by combine delivery और मोडेलिटी। क्लियर। तो यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है, गोल तो यही होता है कि भाई आप जो भी पढ़ना चाह रहे हैं, जो सीखना चाह रहे हैं वो आप सीख जाए, है ना। आजकल तो अलग अलग तरीके हो गए हैं, पहले के जमाने में तो केवल एक ही तरह से टीचिंग होती थी कि क्लासरूम में है, एक तरीके का क्लासरूम है, और जिसमें कुछ बच्चे यहाँ पर बैठे हुए हैं लगातार, चाहे वो बेंच पर बैठे हों चाहे टाट पट्टी पर बैठे हों, और यहाँ पर एक ब्लैक बोर्ड लगा हुआ है, एक टीचर खड़ा हुआ है जो यहाँ पर उसे पढ़ा रहा है, और ये बच्चे हैं जो पूछ रहे हैं और जिन्हें पूछना होता है वो पूछते, नहीं पूछना होता है नहीं पूछते, इस तरीके की शिक्षण होती। लेकिन अब क्या है, ऑनलाइन माध्यम से, सेल्फ स्टडी के माध्यम से, वीडियो लेक्चर्स के माध्यम से, अलग अलग उपागमों से स्टडीज होने लगी है, जिससे कहा जाएगा कंबाइंड फॉर्म में ब्लेंडेड ऑफ लर्निंग। अब आपको ब्लेंडेड ऑफ लर्निंग के बारे में और समझना हो तो देखिए, ये एक पारंपरिक तरीका है जिसमें एक मैडम है जो पढ़ा रही हैं। एक तरीका है जब बच्चा ऑनलाइन पढ़ने की कोशिश कर रहा है, ये इसमें टीम टीचिंग हो रही है जो कि ऑनलाइन माध्यम से हो रही है, यहाँ पर भी वो वीडियो लेक्चर्स के माध्यम से पढ़ रहा है, मतलब अलग अलग तरीके से बच्चा पढ़ रहा है। अब यहाँ पर हम मैक्सिम्स देखेंगे या फिर शिक्षण के सिद्धांत देखेंगे जो बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, टीचिंग के सिद्धांत है ना। कुल मिला के देखा जाए तो ये बारह प्रकार के होते हैं जिसको हमें समझना पड़ेगा, क्रमबद्ध रूप से हम समझेंगे। पहला तो हो जाता है सिंपल टू कॉम्प्लेक्स, मतलब पहली बात आप बहुत सिंपल तरीके से सही चीजों को समझें, उसके बाद धीरे धीरे कठिन की तरफ जाएं, मतलब सरल से लेकर जटिल। और ये कहाँ पर आपने देखा होगा, जितने भी अच्छे जो कठिन माने वाले सब्जेक्ट होते हैं, जैसे मैथमेटिक्स होता है, साइंस होता है, है ना, सोशल साइंस में भी कुछ ऐसी प्रॉब्लम होती है, जैसे ज्योग्राफी हो गया, केमिस्ट्री हो गया, फिजिक्स हो गया। इसमें पहले क्या किया जाता है ना कि बहुत ही छोटे छोटे आपको प्रॉब्लम्स दिए जाते हैं जिनको आप सॉल्व कर ले जाते हैं, तो फिर उसके बाद आपको कठिन प्रॉब्लम्स को समझाने की कोशिश की जाती है। या फिर एक तरीके से समझा जाए, पहले आपको नंबर्स में बताया जाएगा two plus two is equal to four, उसके बाद फिर आपको बताया जाएगा एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म में आप पूछे x plus y is equal to what, तो अब यहाँ पर आपको प्रॉब्लम को देखना पड़ेगा, x की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, y की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, फिर अब आ, उसका इक्विवेलेंट क्या आएगा उसके बारे में उसकी वैल्यू निकालेंगे। तो मतलब सरल से जटिल की ओर, है ना। नेक्स्ट आ जाता है फ्रॉम नोन टू अननोन। अब यहाँ पर केमिस्ट्री का आपको मैं एग्जांपल दिखाऊं तो बहुत सारे ऐसे छोटे छोटे से एलिमेंट्स होते हैं जिनके बारे में हम जानते हैं, छोटे छोटे से तत्व के बारे में समझना, और उसके बाद में इनका कंपाउंड बनाते हैं। इनका कंपाउंड बनने के बाद में क्या बन रहा है, जैसे कि एक प्लस बताएं तो H plus O two या फिर H टू O जिसको कहते हैं, H के टू ले लिए, O के एक मतलब ऑक्सीजन का एक ले लिया तो पानी बन जाता है जिसको कहा जाता है H2O। अब यहाँ पर देखिए हाइड्रोजन ले लिया है आपने, उसके बाद ऑक्सीजन ले लिया है, ठीक है, ये चीज आप जानते हैं। इसके कॉम्बिनेशन से क्या बन रहा है, पानी बन रहा है, जिसके बारे में आपको नहीं पता है, तो ये क्या है, नोन टू अननोन हो गया। फ्रॉम सीन नेक्स्ट हो जाता है फ्रॉम सीन टू अनसीन। जो चीज आप जानते हैं, आप देख रहे हैं, वो हो जाएगी सीन वैल्यू, और जो उससे निकल के आ जा रहा है वो हो जाती है unseen value. The student should impart the knowledge about the present and they can understand the past and the future. अब बहुत सारी चीजें होती हैं, जैसे कि आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट्स होते हैं जहां पर आप किसी मॉन्यूमेंट को जाकर सर्च करते हैं तो वहां पर आपको जो कुछ भी नजर आ रहा है वो अभी प्रेजेंट सिचुएशन है, उससे आप अंदाजा लगाते हैं आज से 400 साल पहले ये जो बिल्डिंग थी या जो मॉन्यूमेंट है वो किस तरीके से दिखाई दे रहा था, आज से पांच पांच सौ साल बाद ये किस तरीके से नजर आएगा, ठीक है, इसके बारे में समझते हैं। तो सीन टू अनसीन के बारे में बात की जाती है। नेक्स्ट आ जाता है फोर्थ नंबर का फ्रॉम कॉन्क्रीट टू एब्स्ट्रैक्ट। अब यहाँ पर वही चीज, कॉन्क्रीट का मतलब है जो चीज हमें नजर आ रही है, जिसको हम देख पा रहे हैं, तो वो हो जाती है कॉन्क्रीट। इसके तहत हम किस पे चले जाएं, एब्स्ट्रैक्ट पे चले जाएं, जिसको हम नहीं देख पा रहे हैं, ठीक है। The mental development of the student happen better with the concrete object, they become familiar with the defined micro world for them at large stage using real life example given idea. ठीक है, बच्चों को ऐसे आइडियाज देकर, ऐसे एग्जाम्पल्स देकर ऐसी चीजें सिखाई जाती हैं जो पहले वो समझते हैं जो उन्हें नजर आ रहा है, उसके अकॉर्डिंग एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म में ये समझते हैं कि इसका फर्दर क्या इस्तेमाल हो सकता है, क्या पिक्चर्स क्लियरली सामने आएगी इसका इस्तेमाल करके, तो ये समझाया जाता है। ठीक है, फ्रॉम पर्टिकुलर टू जनरल। अब पर्टिकुलर का मतलब होता है विशिष्ट से सामान्य की ओर। अब बहुत बड़ी चीजें आपको समझाई जा रही है। यहाँ पर क्या जा, किया जाता है, the student should be present with the example first and then general laws their derivation can be explained them. मतलब यहाँ पर कहने का तात्पर्य ये है कि बहुत पर्टिकुलर चीजों को बताया जाएगा, उसके बाद में उसको एग्जाम्पल देकर जनरल फॉर्म में समझाया जाएगा कि इसका इस्तेमाल कहाँ पर होता है, डेमोन्स्ट्रेट करके एक्सपेरिमेंट समझाकर उन्हें समझाने की कोशिश की जाती है। आगे बढ़ते हैं, सिक्स नंबर पर आता है फ्रॉम होल टू पार्ट। देखिए होल का मतलब क्या होता है, ये कंप्लीट पिक्चर है, ठीक है। अब होल को पार्ट में जैसे सपोज करते हैं एक ट्री है, है ना, यहाँ पर एक ट्री मैं बनाने की कोशिश कर रही हूँ, ये ट्री बन गया, ठीक है। अब इसमें क्या होंगी, अलग अलग ब्रांचेस होंगी, इसमें लीव्स अलग अलग टाइप की होंगी, मतलब पत्तियां अलग अलग टाइप की होंगी, इसमें फ्लावर्स अलग टाइप के होंगे और इसका तना अलग टाइप का होगा, इसकी जो रूट्स होंगी, इसकी जो जड़ें होंगी वो अलग अलग टाइप की होंगी। लेकिन आप यहाँ पर खड़े हैं ना, और यहाँ खड़े होने के बाद में आप सोच रहे हैं ये क्या है, इसको देखने की कोशिश कर रहे हैं, तो आपको नजर आएगा ये एक पेड़ है, ठीक है। आपको ये अलग से एक सिर्फ सामने क्या दिखाई दे रहा है, होल पार्ट में क्या दिखाई दे रहा है, ये एक ट्री है, ठीक है ना, एक ट्री है, ठीक है। लेकिन अब आप इसको फिर पार्ट्स में समझने की कोशिश करेंगे कि इसकी पत्तियां कैसी होती हैं, इसका तना कैसे होता है, इसमें मेडिसिनल प्रॉपर्टीज कौन कौन सी हैं, इसका किस कहाँ पे कैसे इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पर ये अलग अलग पार्ट्स के बारे में समझा जाता है। साइकोलॉजिकल टर्म में देखा जाए तो इसे गेस्टाल्ट साइकोलॉजी कहा जाता है, ठीक है। गेस्टाल्ट साइकोलॉजी साइकोलॉजी के फॉर्म में हम समझने की कोशिश करते हैं, जिसमें पहले बात की जाती है होल की, उसके बाद फिर उसके छोटे छोटे अलग अलग पार्ट्स को समझने की कोशिश की जाती है, ठीक है। कोहलर कोफका जो है, इनकी जो मेन साइकोलॉजिस्ट हैं इसके, वो ये माने जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, सातवें नंबर पर बात की जाती है फ्रॉम इनडेफिनिट टू डेफिनेट। अब जो चीज हमें नहीं पता है उसको मैथमेटिक्स के टर्म में कहा जाता है इन्फिनिटी, मतलब वन टू three up to infinite. मतलब कहा जाता है ना कि यहाँ से अनंत तक की गिनती की जाती है, जो कि हमें नहीं पता है। अब लेकिन x की वैल्यू कहाँ पर आएगी, कितनी आएगी, तो वो ये कहीं पर वेरी करती है, कहीं पर स्टे करती है, तो उसकी वैल्यू हमें फाइंड करनी पड़ती है। तो फ्रॉम इनडेफिनेट टू डेफिनेट की बात की जाती है, ठीक है ना। The teacher should help to transform indefinite knowledge into the definite and aim to clarify the doubt of the student. बच्चे का डाउट को क्लियर करने की कोशिश करता है टीचर। अब आता है from psychological to logical. During initial stage psychological order is more important, whereas for grown grown up learner logical order emphasize more. अब यहाँ पर बात की जाती है जब छोटा बच्चा होता है तो उसको साइकोलॉजिकली समझाने की कोशिश की जाती है, धीरे धीरे जैसे जैसे बड़ा होने लगता है वो लॉजिक्स के फॉर्म में समझने लगता है, हर चीज को लॉजिक्स के रूप में जानने की कोशिश करता है, तार्किक उसकी शक्ति जो है वो इम्प्रूव हो जाती है। आगे बात करते हैं from analysis to synthesis. Analysis का मतलब हो जाता है एनालाइज करना, ठीक है, और सिंथेसिस का मतलब होता है संश्लेषण करना, एनालिसिस का मतलब विश्लेषण करना, ठीक है। अब क्या होता है कि किस तरीके से इसको समझना है मैं बताती हूँ आपको। छात्रों में विषय के बारे में बहुत कम या अस्पष्ट ज्ञान होता है। विश्लेषण का अर्थ होता है समस्याओं को उनके घटक भागों में विभाजित करना और उसके बाद में समझना। सपोज करते हैं आप किसी कंपाउंड के बारे में समझने की कोशिश कर रहे हैं, तो यहाँ पर देखेंगे कि वो कंपाउंड जो है वो किस किस चीज से मिलकर बन, बन के बना हुआ है, मतलब कौन कौन से एलिमेंट्स हैं जो जिससे मिलकर वो बना हुआ है। अब इसकी प्रॉपर्टीज देखेंगे, पहले एक एक एलिमेंट की प्रॉपर्टीज को समझने की कोशिश करेंगे, उनकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज को समझने की कोशिश करेंगे। उसके बाद फिर ये कंपाउंड जो बना हुआ है ना इसको समझेंगे, इसकी अलग अलग यानी कि कौन कौन से तत्वों की जो गुण है वो इसमें लागू हो गए हैं, या फिर कौन कौन सी केमिकल प्रॉपर्टीज हैं जो इसमें लागू हो गई या फिर बिल्कुल नहीं हुई। मतलब पहले चीजों को अलग अलग छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड करके समझना और उसके बाद फिर उसको कंबाइंड फॉर्म में समझना, तो ये कहलाता है एनालिसिस, ठीक है, इसको हम कहते हैं एनालिसिस, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पर क्या होता है कि संश्लेषण का मतलब क्या होता है, आपने यहाँ पे कोई एक विषय में पढ़ा, फिर दूसरा विषय पढ़ा, फिर तीसरा विषय पढ़ा, फिर इसी के अलग अलग तत्वों के बारे में आपने पढ़ा, फिर आपने क्या किया कि इन सभी डॉट्स को कनेक्ट करने की कोशिश करी, ये सारे डॉट्स कनेक्ट होंगे और कनेक्ट होने के बाद में अब देखेंगे आप कि अब क्या एलिमेंट बन रहा है, किस तरीके की पिक्चर हमारे सामने आ रही है। तो जब बड़े से पार्ट को छोटे छोटे भागों में विभाजित करके समझते हैं तो उसको एनालिसिस कहते हैं, और कई सारे छोटे छोटे भागों को एक साथ जमा जमा करके जोड़ के समझते हैं तो उसको हम संश्लेषण कहते हैं या सिंथेसिस कहते हैं। फिर आता है फॉलो नेचर, मतलब it means the regular Regulate the education of people according to his nature. बच्चा जिस तरीके से समझने की कोशिश करता है उसको उसी भाषा में समझाने की कोशिश की जाए। ट्रेनिंग ऑफ सक्सेस, यहाँ पर द टाइप ऑफ सेंस की बात की जाए कि जिस, सॉरी सेंसेस की बात, बात की जा रही है, ट्रेनिंग ऑफ सेंसेस। जैसे कि आप जानते हैं हमारी पांच इंद्रियां होती हैं और जो हमारी सिक्स होती है वो होता है हमारा मन जिसको कहते हैं, माइंड जिसको कहते हैं, है ना, जिसको सिक्स्थ सेंसेस भी कहा जाता है, छठी इंद्री भी कहा जाता है। तो इसका प्रशिक्षण देना, जैसे आंखों से हम क्या करते हैं, देखते हैं, कानों से छू सुनते हैं, स्वाद लेते हैं, स्पर्श लेते हैं, गंध मतलब स्मेल करते हैं और किसी को चीज को टच करते हैं तो उससे समझ में आता है। तो अगर बच्चे को ये सारे सेंसेस के बारे में समझना आना हो तो कैसे, जैसे उसके सामने एक गुलाब का फूल दे दिया, अब वो गुलाब का फूल है उसके हाथ में आएगा तो बच्चा पहले देखेगा, देखने के बाद उससे पूछा जाएगा कि कलर कौन सा है, फिर इसके बाद में गंध कैसी है, इसकी स्मेल कैसी है, टच करने में किस तरीके से लग रहा है, फिर कोई चीज खाने की होगी तो उसको स्वाद कैसा है, ठीक है। तो ये सारी चीजों के बारे में समझाया जाता है, तो उसको सेंस के रूप में दिया जाता है। कहाँ पर इस्तेमाल हो जाती है ये विधि? मॉन्टेसरी और फ्रोबेल वाले जो सिद्धांत होते हैं, जो छोटे बच्चे होते हैं, किंडरगार्टन वाले बच्चे होते हैं, मतलब जिनको हर सेंसेस के बारे में उनको बताया जाता है कि आपकी ये ये सारी जो इंद्रियां हैं, जो सेंसेस हैं, इसका यूज क्या है, किस तरीके से आप इसका यूज कर सकते हैं। लास्ट आ जाता है बारहवें नंबर का सिद्धांत आ जाता है, डाल्टन का सिद्धांत है, system is based on self study. बच्चे को स्वाध्याय पर डाला जाए, बहुत जरूरी होता है स्वाध्याय। देखिए क्या होता है कि जब हम आ, किसी टीचर से पढ़ते हैं, किसी और उपागम से पढ़ते हैं, तो हमें एक मोटिवेशन मिलता है जो कि बाहर से होता है, एक्सटर्नल मोटिवेशन मिलता है। जब हम स्वाध्याय करते हैं, हम सेल्फ स्टडी करते हैं, तो हमारा मोटिवेशन अंदर से होता है। दो तरीके के मोटिवेशन काम करते हैं जब हमें सक्सेस मिलती है। तो सक्सेस के लिए सबसे ज्यादा जरूरी होती है कि आप अंदर से बहुत ज्यादा पढ़ने के लिए लालायत हो, सीखने के लिए आप डेस्परेट हो, आप सीखना चाहते हो, तब जाके आप बहुत अच्छे से सीख पाते हो। तो सेल्फ स्टडी भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। आगे अब यहाँ पर देखिए आपका जो सिलेबस है इसमें आपको टीचिंग के कॉन्सेप्ट पढ़ना है, लर्नर के कैरेक्टरिस्टिक्स को पढ़ना है, ये दोनों ही हमने पढ़ लिए हैं। अब हमें पढ़ना है ऐसे कौन कौन से फैक्टर हैं जो टीचिंग को अफेक्ट करते हैं, ठीक है। तो अब देखिए factor affecting teaching के बारे में हम समझें तो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस होती है, जैसे आप देख रहे हैं ना, तो टीचिंग होगी और दूसरी प्रोसेस होगी लर्निंग की। तो टीचर का रोल होता है पढ़ाना और लर्नर का रोल होता है सीखना। दोनों ही एक्टिवली जब पार्टिसिपेट करते हैं इस प्रोसेस में, जब जाके ये टीचिंग लर्निंग की प्रोसेस बहुत अच्छे से चालू होती है, बहुत अच्छे से लागू होती है। तो एक टीचर, लर्नर, और अगली बात आ जाती है सपोर्ट मटेरियल। सपोर्ट मटेरियल में क्या आता है, तो सपोर्ट मटेरियल में ऐसी चीजें आती हैं जैसे कि मैं आपको बताऊं, पहली बात तो यह आ जाती है कि सिलेबस होना चाहिए आपके पास में, ब्लैक बोर्ड होना चाहिए, ठीक है, जिसमें आप बच्चे को एक्सप्लेन कर पाओ। आजकल तो स्मार्ट बोर्ड भी होता है, ठीक है, आपके पास में बुक्स होनी चाहिए और उसके साथ में आपके पास में अलग अलग तरीके से जैसे चार्ट हो गया, टेबल हो गया, ग्लोब हो गया, अलग अलग तरीके के उपागम होते हैं जो बच्चे को इन्वायरमेंट प्रदान करते हैं सीखने के लिए, है ना। तो यहाँ पर ये इन्वायरमेंट और इंस्टीट्यूशन बहुत अच्छा होना चाहिए। तो ये सारे फैक्टर्स हैं जो टीचिंग की लर्निंग की प्रोसेस को इफेक्ट करते हैं। आगे बढ़े तो टीचर को देख लेते हैं। देखिए टीचिंग एक ऐसा जॉब है जो कि जिसमें आप अपने सारे ही जो आप डिजायर्स होते हैं ना उसे फुलफिल कर सकते हैं। एक टीचर जो है ना एक आर्टिस्ट भी होता है, एक तरीके से गाइड करने के लिए भी बच्चा होता है होता है, फिलोसोफर भी होता है, माता पिता का रोल भी अदा करता है। तो टीचर में बहुत सारी क्वालिटीज होती हैं। तो teachers should have following qualities, personal qualities like warm, मतलब बहुत ज़्यादा गर्मजोशी के साथ में उसको पढ़ाना चाहिए, अफेक्शनेट होता है, सिंपैथेटिक होता है, डेमोक्रेटिक होता है, मतलब लोकतांत्रिक होता है, आशावादी होता है, डायनामिक होता है, मतलब बहुत अच्छी पर्सनालिटी टीचर की होती है जो ओवरऑल अपने इमोशंस को साइड में रखकर अपने स्टूडेंट्स को जो पढ़ाता है वो कहलाता है टीचर, ठीक है। और अगर हम प्रोफेशनल उसकी क्वालिटीज के बारे में पढ़ें तो इफेक्टिव कम्युनिकेशन होता है। आप जो कुछ भी पढ़ा रहे हैं, जैसा भी पढ़ा रहे हैं, मैथमेटिक्स हो, साइंस हो, हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, लेकिन आपकी बात कम्युनिकेट होनी चाहिए, बहुत अच्छे से बच्चे के पास में समझ में आनी चाहिए, चाहे लैंग्वेज आपकी इंग्लिश हो, हिंदी हो या फिर मराठी, गुजराती, कोई भी हो, लेकिन कम्युनिकेशन होना चाहिए, आपकी बात बच्चे समझ पाए इस तरीके से। Proper use of teaching instructional facilities, बहुत अच्छे से उसको अपनी टीचिंग जो फैसिलिटीज हैं उसका इस्तेमाल करना आता हो, क्लासरूम का मैनेजमेंट करना आता हो और बच्चों का मूल्यांकन करना भी अच्छे से आता हो। तो ये सारी क्वालिटी एक टीचर के अंदर होनी आवश्यक है। आगे बढ़े तो यहाँ पर बात आ जाती है टीचिंग स्किल के बारे में समझने की। From teaching training point of view we classify the teaching skill into three board categories, ठीक है। अब कौन कौन सी स्किल्स हैं, तो फर्स्ट आ जाती है कोर टीचिंग स्किल, दूसरी स्पेसिफिक टीचिंग स्किल, फिर आ जाती है target group teaching specific skill. देखिए आपका जब सिलेबस होता है ना तो उसमें भी उसका डिजाइन कैसे होता है, पहले आते हैं आपके कोर सब्जेक्ट, ठीक है, फिर आते हैं आपके स्पेसिफिक सब्जेक्ट जिसमें आप ही लेते हैं उसको, फिर आ जाते हैं कुछ स्पेशल सब्जेक्ट है ना जिसमें आप अलग अलग तरीके के सब्जेक्ट्स ऑप्ट करते हैं। तो कोर सब्जेक्ट्स में सभी सारे तरीके के सब्जेक्ट होते हैं जो सभी को पढ़ने होते हैं। स्पेसिफिक में कुछ स्टूडेंट्स अलग तरीके से ऑप्ट करते हैं, इसी तरीके से स्पेशल सब्जेक्ट में कुछ स्टूडेंट्स ऑप्ट करते हैं। तो कोर टीचिंग स्किल सभी सब्जेक्ट के लिए जरूरी होती है, ठीक है, जिसमें कम्युनिकेशन करना, बहुत अच्छे से पढ़ाना, साइकोलॉजिकली बच्चे को समझने की कोशिश करना, तो ये सारे सब्जेक्ट्स के लिए इंपॉर्टेंट होती हैं। फिर कुछ स्पेसिफिक होती हैं जैसे लैंग्वेज पढ़ाना, सोशल साइंस पढ़ाना, मैथ्स पढ़ाना, ये स्पेसिफिक टीचिंग स्किल होती है जो जिसके लिए स्पेसिफिकली टीचर्स को सिलेक्ट किया जाता है। फिर टारगेट ग्रुप मतलब एक्सेप्शनल जो चिल्ड्रंस होते हैं ना उनको।
जैसे कुछ स्पेशल चाइल्ड होते हैं जो किसी तरीके की डिसेबिलिटीज के शिकार हैं, उनके लिए स्पेशल टीचर्स की आवश्यकता होती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम। अब यहाँ पर एक बात समझने की है आप सभी स्टूडेंट्स की, the National Council of Educational Research and Training, जिसको शॉर्ट फॉर्म में कहा जाता है NCERT, in its publication Core Teaching Skill 1982 has said uh, laid stress on the following teaching skill. उन्होंने क्या कहा 1982 के हिसाब से ये सारी uh, जो स्किल्स हैं वो टीचर्स के अंतर्गत होनी चाहिए, जिसमें बहुत ज़रूरी स्किल्स होती हैं। तो इसको समझ लेते हैं हम। पहला आ जाता है ऑर्गेनाइजिंग द कंटेंट। सबसे पहले जो आप कंटेंट बना रहे हैं, जो बच्चे को आपको पढ़ाना है, उसको बहुत अच्छे तरीके से आप ऑर्गेनाइज करें। ना ही तो आपका लेक्चर बहुत लेंदी हो, ना ही शॉर्ट हो, बोरिंग ना हो, बहुत अच्छे से आप उसे एक्सप्लेन करें। नेक्स्ट आता है creating set of introduction the lesson. आप अपने सब्जेक्ट को, अपने विषय को बहुत अच्छे से इंट्रोड्यूस करवाएं बच्चों को, उसका बहुत अच्छे से इंट्रोडक्शन दें। इंट्रो फिर आता है क्या, इंट्रोडक्शन द लेसन, पाठ का बहुत अच्छे से परिचय देना। आ, फिर आता है स्ट्रक्चरिंग क्लासरूम क्वेश्चंस, बहुत जरूरी होते हैं जो इंट्रोडक्टरी क्वेश्चंस होते हैं, जो कि आप आपके बच्चे के अंदर इंटरेस्ट, मतलब जो आपका स्टूडेंट है ना उसके अंदर इंटरेस्ट पैदा करते हैं आपके पाठ को लेकर, जो आप पढ़ा रहे हैं, जो लेसन आप पढ़ा रहे हैं उसके लिए आपको इंटरेस्ट पैदा करना बहुत जरूरी है। उनके अंदर क्वेरी आनी चाहिए, क्यूरियोसिटी आनी चाहिए, तब तो वो आपका लेक्चर सुनने के लिए तैयार होंगे। नहीं तो उन्हें क्या लगेगा, ये जो किताब में लिखा है वही सर पढ़ा रहे हैं, क्या मतलब है, घर जाके पढ़ लेंगे। लेकिन आपके क्वेश्चन से, आप उसके बच्चे के आंसर से उसके अंदर पाठ को या फिर आपके लेसन को समझने की एक जिज्ञासा है वो जागृत होती है। तो क्वेश्चनिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है। फिर आ जाता है क्वेश्चन डिलीवरी बहुत अच्छे से होनी चाहिए। रिस्पॉन्स मैनेजमेंट, आप बच्चे को किस तरीके से रिस्पॉन्स कर रहे हैं वो भी इंपॉर्टेंट होता है। आपका एक्सप्लेनेशन बहुत अच्छा, आप किसी भी विषय को किस तरीके से एक्सप्लेन कर रहे हैं वो भी बहुत जरूरी होता है। नेक्स्ट आ जाता है इलस्ट्रेशन विथ एग्जाम्पल। आप बच्चे को जो कुछ भी समझा रहे हैं वो रियल लाइफ एग्जाम्पल्स के साथ समझाइए, कहानियों के माध्यम से समझाइए, जैसा भी विषय का डिमांड होता है उस तरह से समझाइए ताकि उसे समझ में आए। यूजिंग टीचिंग इंस्ट्रक्शनल फैसिलिटी, जो भी इंस्ट्रक्शनल मटेरियल की जरूरत होती है, टीचिंग एड्स की जरूरत होती है, चाहे चार्ट हो, चाहे फ्लावर्स हो, चाहे आप गार्डन में लेकर समझाएं, चाहे ग्लोब के माध्यम से समझाएं, चाहे लैब के माध्यम से समझाएं, उसका इस्तेमाल करना टीचर को अच्छे से आना चाहिए। स्टिमुलस नेक्स्ट है स्टिमुलस वेरिएशन, प्रोत्साहन भिन्नता। बच्चे के अंदर स्टिमुलस का मतलब, जब भी कभी स्टिमुलस वर्ड आता है तो बात आ जाती है उत्साह पैदा करना, बच्चे के बच्चे के अंदर उत्तेजित उसको करना, तो उत्साह भरने वाली एक्टिविटीज होनी चाहिए। फिर आ जाता है पाठ की गति, लेसन बहुत स्पीड में भी नहीं होना चाहिए, बहुत स्लो भी नहीं होना चाहिए ताकि बच्चा ना तो बोर हो, ना ही ऐसा हो कि आपने जो पढ़ा दी उसको समझ में ही नहीं आया। प्रमोटिंग स्टूडेंट्स पार्टिसिपेशन, बच्चे की पार्टिसिपेशन को इम्प्रूव करना चाहिए ताकि हर एक बच्चा आपके क्लासरूम में अगर 40 स्टूडेंट्स हैं तो आपका 40 का 40 स्टूडेंट जो है वो आपके क्लासरूम में पार्टिसिपेट करना चाहिए। इस तरीके से आपका मैनेजमेंट होना चाहिए। फिर ब्लैक बोर्ड का इस्तेमाल आपको करना चाहिए, तो बहुत ज़रूरी है। फिर आ जाता है क्लोजर, लेसन का क्लोजर जरूर होना चाहिए। जब भी आप कुछ पढ़ा रहे हैं ना तो वो क्लोज एंड में हो, मतलब फुल स्टॉप लग जाए। और फुल स्टॉप कब लगेगा? जो कुछ भी आपने पढ़ाया ना बच्चे को समझ में आ गया है। फिर आता है उसे असाइनमेंट, यानी कि उसको टेस्ट और उसके साथ में होमवर्क देना जरूरी होता है ताकि वो घर में ही प्रैक्टिस करे। फिर फिर आता है इवेलुएटिंग, आप अपने बच्चे का, आप अपने स्टूडेंट का इवेल्युएशन मतलब मूल्यांकन टाइम टाइम पे करें ताकि उसकी प्रगति की जांच हो पाए। फिर आता है diagnostic people's learning difficulties and taking remedial measures. देखिए स्टूडेंट्स, जैसे मैंने आपको कहा आपकी क्लास में 40 अगर बच्चे हैं, 40 के 40 बच्चे ना अलग अलग एबिलिटीज के होंगे। कुछ बच्चे बहुत क्विक लर्नर होते हैं, कुछ बहुत धीमे समझते हैं। तो आपकी जो टीचिंग प्रोसेस हो ना वो इस तरह से होनी चाहिए कि आप हर एक स्टूडेंट को ना बहुत अच्छे से समझ पा रहे हैं, उसको सिखा पा रहे हैं। ऐसा ना हो कि आपकी कुछ जो आगे की फ्रंट बेंचर्स होते हैं ना, जो जल्दी जल्दी आंसर देते हैं, केवल उन पर ध्यान है, जो पीछे बैठे हैं उन पर आपका ध्यान ही नहीं है, वो पढ़ रहे हैं नहीं पढ़ रहे, फेल हो रहे हैं, कुछ मतलब नहीं है आपका। तो इस तरीके से नहीं, सबके ऊपर ध्यान देना, खासतौर पर जो वीक स्टूडेंट्स होते हैं, प्रॉब्लमेटिक स्टूडेंट्स होते हैं, उन पर ज़्यादा ध्यान देना होता है और उनकी रेमेडी की बात में समझनी होती है और उनकी उस पर रेमेडी पे काम भी करना होता है। और management of the class, class का प्रबंधन बहुत अच्छे से होना चाहिए। प्रबंधन में सब चीजें आती है। क्लासरूम में व्यवस्था कैसी हो, क्लासरूम में क्या क्या फैसिलिटीज हो, क्लासरूम में स्टूडेंट्स किस तरीके से बैठे हैं, उनका रोल नंबर कैसा आपको अरेंज करना है, क्लासरूम में क्या क्या इक्विपमेंट्स होने चाहिए, क्या स्टेशनरी होनी चाहिए, सारी चीजें क्लासरूम मैनेजमेंट के अंतर्गत आती है। टीचिंग के बारे में हमने समझ लिया, टीचर्स के बारे में समझ लिया। अब आ जाती है बात लर्नर की। यहाँ पर सिखाने वाला नहीं लिखा है, यहाँ पर सीखना है ना, ये होगा। तो लर्निंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है। एक लर्निंग एक ऐसी प्रक्रिया है जो कि क्या है ना, इंसान के जन्म से लेकर मृत्यु तक चलती रहती है, क्योंकि जब तक वो जिंदा है ना, जब तक कुछ ना कुछ तो सीख रहा है, कुछ ना कुछ तो सीख रहा है जब तक वो उस वो इस धरती पर है। तो लर्निंग जो है वो किस पर बेस्ड होती है? मेक जो मेनली जो लर्नर है उस पर आधारित होती है। वो कितने अच्छे से चीजों को सीखने के लिए कोशिश कर रहा है उस पर इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट रखती है। ठीक है, तो मोर इंटेंसिटी ऑफ लर्निंग, सबसे पहले इंटेंसिटी बहुत अच्छी होनी चाहिए, सीखने की तीव्रता होनी चाहिए, मोर रिटेंशन होना चाहिए, आ, सीखने के में प्रतिधारण करना, किस तरीके से आप बार बार सीखने की कोशिश करते हैं, जॉयफुल लर्निंग होनी चाहिए, लर्निंग ऐसी हो कि जो आपको मजे भी दे, मौज मौज में आप सीख जाएं।
More scope of cognitive development, आपकी बौद्धिक विकास को इम्प्रूव करे, बौद्धिक विकास को बढ़ोतरी करने वाली आपकी लर्निंग होनी चाहिए। सेल्फ डायरेक्टेड हो तो बहुत अच्छी बात है, आपका स्वनिर्देशित लर्निंग होना चाहिए। सेल्फ मोटिवेशन भी इंपॉर्टेंट होता है अपने आप को, जैसे कि मैंने आपको बताया दो तरीके के मोटिवेशन होते हैं, एक अंदर का मोटिवेशन होता है और एक बाहर से लोग देते हैं आपको, तो अंदर का मोटिवेशन ही आपको लर्निंग पर मजबूर करता है। फिर उसके बाद में है बैकग्राउंड ऑफ लर्नर, लर्निंग को प्रभावित करने वाले कौन कौन से कारक हैं, कौन कौन सी चीजें हैं जो लर्नर को प्रभावित करती है। अब आपका जो भी स्टूडेंट है वो उसका बैकग्राउंड बहुत अच्छा है, उसके घर में सब पढ़ने वाले हैं, जिस जगह पर सोसाइटी में रहता है वो भी बहुत अच्छी सोसाइटी है, सारे स्टूडेंट जो है वो पढ़ने लिखने में हैं, तो बच्चा भी अपने आप ही उस इन्वायरमेंट के कारण ना बहुत अच्छे से पढ़ने लगेगा। इसका अपोजिट देख लिया जाए, एक ऐसी सोसाइटी बच्चा झुग्गी में रह रहा है, जो पेरेंट्स हैं वो लड़ते झगड़ते रहते हैं, पढ़े लिखे नहीं हुए हैं, तो बच्चा भी अपने आप ही जिस तरीके से उसके आसपास का एनवायरमेंट होगा वैसा ही हो जाएगा। बहुत ही रेयर कंडीशन में वो बहुत अच्छा निकल जाएगा, लेकिन मैक्सिमम टाइम पे लर्निंग पर वातावरण का असर होता ही है। ठीक है, nature of learning material, learning learning का जो मटेरियल है उस पर भी निर्भर करता है। आप जिस तरीके की बुक्स, कई सारी बुक्स होती हैं बहुत इजी लैंग्वेज में समझाती हैं, वीडियो लेक्चर्स होते हैं बहुत इजी लैंग्वेज में समझाते हैं, डेमोन्स्ट्रेशन के माध्यम से समझाते हैं, तो वहाँ बच्चा बहुत अच्छे से सीख जाता है, सीखने में इंटरेस्टेड भी होता है। अगर ऐसा नहीं है तो नहीं सीख पाता है। एनवायरमेंटल फैक्टर्स की बात की जाए तो वातावरण किस तरीके से इफेक्ट करता है, स्पेस कैसा है, फिजिकल कंडीशन उसकी कैसी है, साइकोलॉजिकल सपोर्ट कैसा है, ये भी बात होती है। मान लेते हैं कोई बच्चा है जो फिजिकली वीक है और बार बार बीमार हो जाता है, उसके कहीं पेट में दर्द, कभी सिर में दर्द, कभी हाथ पैर में दर्द, या फिर किसी तरीके की फिजिकल डिसेबिलिटीज का शिकार है, तो बहुत अच्छी कंडीशन नहीं हो पाती है लर्निंग की। और मान लेते हैं साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है, घर में कोई दिक्कत है, उसके पेरेंट्स में आपस में नहीं बनती है, उसके घर में हमेशा झगड़े लड़ाई होते रहते हैं, तो भी बच्चा लर्न नहीं कर पाता है। मोटिवेशन की बात की जाए तो दो प्रकार के होते हैं, जैसा कि मैंने बताया, अंदर का बाहर का। बाहर से मोटिवेशन पेरेंट्स दे सकते हैं, टीचर्स दे सकते हैं, मैगजीन मैगजीन्स के माध्यम से, वीडियोस के माध्यम से, अलग अलग की बुक्स के माध्यम से मिल सकता है, लेकिन इनर मोटिवेशन उसके अंदर से ही आता है। फिर आता है लर्निंग सपोर्ट्स। तो लर्निंग सपोर्ट में human teacher, parents, electronic audio video, computer. देखिए टीचर्स तो सबसे इंपॉर्टेंट सपोर्ट मटेरियल होते हैं, क्योंकि वही सिखाएंगे पढ़ाएंगे। बच्चे की सबसे पहले गुरु उसके माता पिता होते हैं, वो समझाते हैं। इसके अलावा बच्चा इलेक्ट्रॉनिक मीडियम से भी सीखता है, ऑडियो बुक्स के माध्यम से, वीडियो लेक्चर्स के माध्यम से, ईमेल के माध्यम से भी बहुत कुछ सीखता है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा आज का सेशन जिसमें हमने बात कर ली टीचिंग लर्निंग मटेरियल्स के बारे में और साथ ही साथ में क्वालिटीज ऑफ टीचर्स के बारे में, क्वालिटीज ऑफ learners के बारे में। इसके साथ साथ में हमने टीचिंग के सिद्धांतों के बारे में पढ़ा। टोटल मिला के बारह सिद्धांत हमने पढ़े जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस क्लास में यहीं तक था। I hope आपको ये क्लास सही लगी होगी और इसके अलावा मैं आपको बता दूं, अगर आप हमारे वीडियोस देख रहे हैं रेगुलरली तो ये हमारा जो चैनल है, इस चैनल को आप विजिट कर सकते हैं। आ, इसमें आपको प्लेलिस्ट मिल जाएंगी जिसमें कम्प्लीटली फ्री आपको सेशंस मिलेंगे, जिसको आप चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। और जो हमारी प्लेलिस्ट है इसमें आपको पेपर वन के कंप्लीट वीडियो लेक्चर्स मिल जाएंगे पेपर वन की, तो आप एक बार जरूर विजिट करें। अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो एक बार जाकर सर्च करें Self Learning को, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ज्वाइन कर लेंगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा, क्योंकि आप ज्वाइन कर लेंगे तो केवल उनतीस रुपये में आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। और ज्वाइनिंग जो मेंबर्स होंगे हमारे रेगुलर मेंबर्स होंगे उनको मैं फ्री पीडीएफ भी प्रोवाइड करवाऊंगी। तो उनतीस रुपये में आप ज्वाइन कर लें, बहुत बढ़िया वाली बात हो जाएगी। हमारा जो एप्लीकेशन उसे आप Download कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन में भी आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, पीडीएफ नोट्स मिल जाएंगे, आपको सॉल्व एमसीक्यूज मिल जाएंगे डेली बेसिस पे, आपको रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिल जाएंगे, आपको पाँच सालों के पेपर्स मिल जाएंगे। तो आप हमारे एप्लीकेशन को Download कर सकते हैं और इस तरीके से आप एग्जाम टारगेटेड स्टडी कर सकते हैं। क्लियर? अगर कोई भी क्वेरी होती है तो आप हमें इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आप हमारे ग्रुप का हिस्सा बनना चाहते हैं, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का, तो आपको इस नंबर पे अपना मैसेज कर दीजिए, मैं आपको लिंक भेज दूंगी, आप हमारे ग्रुप का हिस्सा बन जाइए। Telegram से ज्वाइन जरूर हो जाइए, जो मैं पढ़ाती हूँ उसके नोट्स आपको यहाँ मिल जाएंगे। इंस्टा पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, मेल कर सकते हैं। अगर कोई क्वेरी होती है आप हमारे एप्लीकेशन को Download कर सकते हैं। Download करने की लिंक ये दी हुई है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स जैसे ही आप खोलेंगे वहां पर भी आपको ये लिंक मिल जाएगी। आप एंड्रॉयड यूजर हैं या फिर आप आईफोन यूजर हैं, दोनों ही कंडीशन में आपको लिंक दी गई है। आप हमारे एप्लीकेशन को जरूर Download करें और चेक करें, आपको बहुत सारे यहाँ पर टेस्ट सीरीज और नोट्स मिल जाएंगे। तो एक बार देख सकते हैं, अगर पसंद आते हैं तो नोट्स आप परचेस कर सकते हैं, टेस्ट सीरीज परचेस कर सकते हैं। जो कि अगर आप नोट्स, आप देखिए वैसे तो आप वीडियो लेक्चर्स के माध्यम से क्लासेस अटेंड करके पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर आप ऐसे हैं कि आपको समय नहीं होता है, ठीक है, आपके पास बहुत ही कम समय है, एक दो घंटे का ही समय मिलता है आपको पूरे दिन के शेड्यूल में, तो आपको क्या करना चाहिए, आपको लेक्चर्स अटेंड करने का समय नहीं है आ, तो आप नोट्स ले लें। आप ट्रैवल करते हैं, ऑफिस जाते हैं, उस वक्त आप पढ़ सकते हैं, उसके बाद में उसी से रिलेटेड टेस्ट सीरीज को सॉल्व कर लीजिए। आप इतना ही रेगुलर बेसिस पे करेंगे तो आप नेट क्लियर कर सकते हैं। पिछले सालों के पांच सालों के पेपर्स आप सॉल्व कीजिए, रेगुलर हर एक यूनिट के एमसीक्यूज आप सॉल्व कीजिए, इस तरीके से आप नेट क्लियर कर सकते हैं। तो इन सभी क्वालिटीज के लिए, इन सभी फैसिलिटीज के लिए आपको हमारे एप्लीकेशन को Download कर लेना चाहिए, वहां से आप हमारे नोट्स ले सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही, इस क्लास में इतना ही। कल फिर मिलते हैं, और अगर ये अच्छी लगी हो तो लाइक करना, दूसरों के साथ में शेयर कर देना, और अगर कोई क्वेरी होती है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए, मैं उसका आंसर करने की पूरी कोशिश करूंगी। That's all from my side in this video. मिलती हूँ बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।